नमस्कार, स्वागत आप सभी का मार्केट लाइव में। मैं हूँ आपके साथ अखिलेश राठी और मार्केट लाइव में आज एक बहुत ही अहम मुद्दे पर चर्चा होने जा रही है जिसका नाम है रासायनिक खाद। रासायनिक खाद पर हम देखते हैं कि सॉइल फर्टिलिटी को तो कम करता ही करता है, इसके साथ ही जो क्वालिटी होती है उत्पाद की वो भी कम होती नजर आती है, जिसकी वजह से मनुष्य यानी कि इंसानों की जो प्रतिरोधी क्षमता होती है वो भी कम होती नजर आती है, हेल्थ भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट कर जाती है केमिकल फर्टिलाइजर्स की वजह से। और इसी पर केमिकल फर्टिलाइजर्स पर रासायनिक रासायनिक खाद के ऊपर गृह मंत्री अमित शाह का भी बड़ा बयान आया है। उनका कहना है कि रासायनिक खाद का इस्तेमाल भारत में किसानों को अब कम से कम करना होगा, नहीं तो आने वाले 10 से 15 वर्षों के अंदर अंदर कैंसर पीड़ितों की जो संख्या होगी लगभग 50% तक बढ़ सकती है। 10 से 15 साल का समय कोई ज़्यादा भी लंबा भी नहीं है तो ज़्यादा कम भी नहीं है। 10 से 15 सालों के अंदर अंदर अगर गृह मंत्री अमित शाह ने 50% कैंसर पीड़ितों के बढ़ोतरी में अनुमान लगाया है तो यानी कि उन्होंने कुछ सोच समझ कर ही ये बात कही होगी, क्योंकि हम भी देखते हैं क्योंकि भारत में अगर कृषि फसलों में जो फर्टिलाइज़र है, जो केमिकल फर्टिलाइज़र्स हैं, उनका इस्तेमाल अगर ज़्यादा किया जाता है उसकी वजह से एक्सपोर्ट में भी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। एक्सपोर्टर्स को तो करना ही पड़ता है, बल्कि किसानों को भी करना पड़ता है, क्योंकि फिर अगली बार जो एक्सपोर्टर्स होते हैं उनकी फसल नहीं खरीदते हैं, क्योंकि एक्सपो जो इंपोर्टिंग कंट्रीज होती हैं वही लेने से इनकार कर देती हैं। इसकी वजह से किसानों के साथ-साथ व्यापारियों को भी नुकसान उठाना पड़ता है। और इस मुद्दे पर और चर्चा करने के लिए और गहराई से जुड़ेंगे हमारे साथ बहुत जल्दी हमारे साथ हमारे एक्सपर्ट। इतने आपको बता दें कि अमित शाह ने अपने लोकसभा क्षेत्र गांधीनगर के लगभग 50% किसानों से रासायनिक खाद को त्याग कर प्राकृतिक रूप से खेती करने का आह्वान किया है। अमित गृह मंत्री अमित शाह चाहते हैं कि आने वाले सालों में जो किसान हैं वो रासायनिक खाद की खेती छोड़कर अब प्राकृतिक खेती को अपनाएं। प्राकृतिक खेती से ज़मीन फर्टाइल रहेगी, ज़मीन की जो उपज, ज़मीन में जो उपज है अच्छी रहेगी, पानी का जो लेवल है वो ठीक-ठाक रहेगा, क्योंकि रासायनिक खाद जो होती है मिट्टी को तो दूषित करती करती है, मिट्टी को तो नुकसान पहुंचाती पहुंचाती है, इसके साथ जो जल है, जो वाटर लेवल होता है, पानी का स्तर होता है, उसको भी दूषित करती है। उसके साथ साथ रासायनिक खाद का इस्तेमाल करने से जो जल स्तर होता है ज़मीन का वो नीचे होता चला जाता है। और यही कारण है कि भारत में अब जो जल स्तर है लगातार नीचे होता जा रहा है, क्योंकि ज़्यादातर राज्यों में, ज़्यादातर जगहों पर हम देख रहे हैं कि रासायनिक खाद की खेती होती है। जो नेचुरल फार्मिंग है, जो प्राकृतिक खेती, organicfarming है, वो बहुत ही कम किसान अपनाते हैं, बहुत ही कम जगह पर अपनाते हैं। इसका एक बहुत बड़ा कारण ये भी है कि प्राकृतिक खेती में जो लागत होती है थोड़ी सी हल्की सी बढ़ जाती है, जो समय होता है खेती का वो थोड़ा बढ़ जाता है, और जो खा-, रासायनिक खाद होती है, जो केमिकल फर्टिलाइज़र होते हैं, अगर उससे खेती की जाती है तो जो फसल होती है कम समय में जल्दी पककर तैयार हो जाती है, लेकिन वो जो फसल होती है वो काफ़ी खतरनाक भी होती है, आ, इंसान के शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक भी होती है। जो हेल्थ होती है, जो स्वास्थ्य होता है, उस पर भी गहरा प्रभाव डालती है। इसकी वजह से हमारे यहाँ का जो यूथ है, जो यंग जनरेशन है, वो ज़्यादातर बीमार रहते हैं और आगे जो और आगे भी अब ऐसी बीमारियों का स्थितियों का सामना करते रहते हैं। इसी के मद्देनज़र गृह मंत्री अमित शाह ने चिंता जताई है कि आने वाले समय में अगर ऐसा ही चलता रहा तो एक ना एक दिन ऐसा ज़रूर होगा कि जो कैंसर से पीड़ितों की जो संख्या है भारत के अंदर ही इतनी व्यापक रूप से बढ़ जाएगी, इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी कि कोरोना के साथ-साथ आने वाले समय में कैंसर को भी एक खतरनाक बीमारी के तौर पर देखा जाने लगेगा। हालांकि कैंसर पहले से ही खतरनाक तौर की बीमारी पर जानी जाती है, लेकिन आने वाले समय में इसके पीड़ित, इससे पीड़ितों की संख्या इतनी बढ़ जाएगी कि इलाज भी मुश्किल होगा, क्योंकि जो खान-पान है वही दूषित रहेगा, वही विषैला रहेगा, तो आगे शरीर काम कैसे करेगा और उसको बनाने के लिए फिर दवाइयों का भी अलग से निजात करना पड़ेगा। इस पर भी काफ़ी ज़्यादा आर एन डी करनी पड़ेगी। इसकी वजह से अमित शाह ने पहले से ही चिंता व्यक्त की है। वो चाहते हैं कि उनके निर्वाचन क्षेत्र में कम से कम प्रत्येक गांव में 15 किसान ऐसे बने जो प्राकृतिक खेती को अपनाएं। प्राकृतिक खेती अपनाने के भी कई सारे फायदे हैं। पहला, किसानों की जो उपज होती है, किसानों की जो फसल होती है, वो अच्छे दाम पर बिकती है, क्योंकि organicfarming की जो मांग है, organicfarming से जो उत्पाद हुए कृषि फसलों की जो मांग है विदेशों के अंदर, वो भरपूर मात्रा में रहती है। और भारत भी जब से कोरोना आया है साल 2020 से, भारत के अंदर भारतीय लोगों भी अपने हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं, अपनी स्वास्थ्य को लेकर काफ़ी जागरूक हो गए हैं और काफ़ी ताकतवर चीज़ें खाते हैं। तला भुना अब इतना देखने को नहीं मिलता है। इसकी वजह से अमित शाह चाहते हैं कि अभी आगे जाके जो किसान है वो प्राकृतिक खेती को अपनाए। दूसरा, किसानों को उपज की अच्छी कीमत तो मिलती मिलती है, जो एक्सपोर्टर्स होते हैं उनका भी एक भरोसा रहता है कि आने वाले समय में जो एक्सपोर्ट, जो इंपोर्टिंग कंट्रीज हैं वो उन्हीं एक्सपोर्टर्स से खरीदती हैं, तो इससे बिजनेस रिलेशंस भी दो देशों के बीच में मजबूत होते हैं। तीसरा, जो भारतीय मिट्टी होती है, चाहे किसी भी देश की मिट्टी हो, वो और ज़्यादा फर्टाइल होती है, वो और ज़्यादा उपजाऊ बन जाती है। ज़्यादा मिट्टी उपजाऊ होने से जो फसलें हैं वो स्वस्थ रहती हैं, कीट कम लगते हैं और जो फसल है अच्छी रहती है, हेल्दी रहती है। चौथा फ़ायदा ये रहता है कि जो सॉइल होता है वो भी फट अच्छा रहता है और जो एक्सपोर्टर्स होते हैं किसी भी कंट्री के, जो बाहर देशों में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, उनको एक्सपोर्ट के जो सौदे होते हैं वो जल्दी से जल्दी मिलते रहते हैं, जिसकी वजह से अगर एक्सपोर्ट के सौदे आज ज़्यादा रहेंगे विदेशों से तो जो एक्सपोर्टर्स हैं वो भी किसानों से ज़्यादा ही माल खरीदेंगे। ऐसे में एक फ्लो बन जाता है, एक फ्लो बना रहता है कि किसानों को पहले प्रोत्साहित किया जाए प्राकृतिक खेती करने के लिए। खेती अच्छी रहती है तो एक्सपोर्टर्स उनसे ज़्यादा माल उठाते हैं, ज़्यादा माल उठाएंगे, ज़्यादा डिमांड रहेगी तो आगे ज़्यादा ही बिक्री होगी। ऐसे में किसानों की आय भी अच्छी बनी रहती है। हम पहले से ही देख चुके हैं कि अनाज हुए, सब्जियां हुई, आजकल इंजेक्शन वाली सब्जियां भी आने लग गई हैं। हम देखते हैं अक्सर कि एक इंजेक्शन रात में लगा दो तो सुबह तक सब्जियां काफ़ी बड़ी साइज़ की हो जाती हैं, जो मंडियों में जाकर काफ़ी महंगी भी बिकती हैं। लेकिन वो ऐसा पैसा किसी काम का नहीं रहता जो आगे जाके अपने देश के भविष्य को ही डुबो दे। इसलिए अमित शाह इस पर काफ़ी गहरी चिंता जता रहे हैं कि आने वाले समय में भारत को प्राकृतिक खेती की ओर ज़्यादा कदम उठाना होगा, ज़्यादा तेज़ी की ओर ज़्यादा तेज़ी से उठाना होगा, जिससे कि कैंसर पीड़ितों की जो संख्या है वो कम की जा सके, अपनी भूमि को ज़्यादा से ज़्यादा उपजाऊ बना, बनाया जा सके और किसानों की आय भी दोगुनी करी जा सके। क्योंकि केमिकल फर्टिलाइज़र से आज पैसा कमा लेंगे, कुछ सालों तक पैसा कमा लेंगे, लेकिन जब ज़मीन बंजर बन जाएगी, पानी का स्तर और नीचे चला जाएगा, उसके बाद का क्या होगा, उसके बाद पैसा कहाँ से आएगा, उसके बाद उस ज़मीन पर, उस भूमि पर कृषि फसल कहाँ से उगेगी, कहाँ से उपज आएगी। तो इस बात की चिंता भी करनी ज़रूरी है, सिर्फ छोटी अवधि के लिए नहीं, सिर्फ कुछ सालों के लिए नहीं, बल्कि लंबे सालों के लिए, आने वाली जनरेशन के लिए भी, आने वाले युगों के लिए भी ज़मीन को बेहतर बनाना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। और आज ज़मीन उपजाऊ बनेगी तो कल ही, तो तब भी, तभी जाके कल को और अच्छी उपज उस पर देखने को मिलेगी। तो अमित शाह का यही कहना है कि अगर आज इस पर अच्छा कदम उठा लिए जाते हैं तो आगे भविष्य में पूरे भारत के लोगों को ही फायदा होगा। यहाँ तक कि वैज्ञानिकों की, Market Times TV की कुछ वैज्ञानिकों से बा-, बात भी हुई थी इस चीज़ को लेकर, तो वैज्ञानिकों का भी यही कहना है कि हाल ही में अनाज पहले से ही दूषित हो चुके हैं, क्योंकि फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल इतने बड़े पैमाने पर होता है।
एक्सपोर्ट में भी दिक्कत आती है। दूसरा, कीटों का जो प्रकोप रहता है वो भी लगता ही रहता है। हालांकि कीट कम करने के लिए भी दवाइयाँ हैं अपने पास, लेकिन जो केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं एक तरह से देखा जाए तो अनाजों के लिए ज़्यादा सही भी नहीं रहते हैं। दूसरा, अनाजों के साथ साथ सब, साग सब्जियां अपनी दूषित हो चुकी है। ज़मीन में हम देख रहे हैं कि पहले से उपज तो कम हो ही रखी है, उसके साथ साथ अब जो पानी है, पानी का लेवल भी धीरे धीरे कम होता जा रहा है, जल स्तर भी नीचे पहुंच रहा है। और वैज्ञानिकों को ये चिंता है कि कहीं जैसे अब ज़मीन विषैली नज़र होती आ रही है, दूषित होती नज़र आ रही है, कहीं इसके साथ साथ अब पानी भी कहीं विषैला ना हो जाए। और पानी इंसान के लिए बहुत बड़ी ज़रूरत है, जिंदा रहने के लिए पानी इंसान के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। अगर यही दूषित हो जाएगा तो इंसान के लिए आगे चलकर जीना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। इसी को लेकर गृह मंत्री अमित शाह ने चिंता जताई है और कहा है कि किसान ज़्यादा से ज़्यादा अब प्राकृतिक खेती को अपनाएं और सरकार भी प्राकृतिक खेती अपनाने के लिए, किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए काफ़ी प्रयास भी कर रही है और किसानों के लिए आगे काफ़ी सारी ऐसी स्कीम भी लेके आएगी जिससे किसानों को प्राकृतिक खेती करने में मदद भी मिलेगी, उनको एक नई दिशा मिलेगी, नए डायरेक्शन मिलेंगे, नए तौर तरीके दिए जाएंगे, नए उपकरण उपलब्ध कराए जाएंगे और जो कीमतें हैं वो भी बेहतर सुनिश्चित करने के लिए भी सरकार आगे प्रयास करती रहेगी। तो ये थी हमारी छोटी सी एक रिपोर्ट रासायनिक खाद के ऊपर। फिलहाल मार्केट लाइव में अभी के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
फिर से आ गया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सबकी भलाई। अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना। बिग ब्लिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।